Welcome to coding junction. मैं अभय कुमार आपके लिए लेकर के आया हूँ न्यू वीडियो, जहाँ पर आज हम देखेंगे कि आपने अपना Facebook अकाउंट कुछ समय पहले डिलीट कर दिया था तो आप उसे कैसे recover कर सकते हैं, या फिर आपका अकाउंट डिसेबल हो चुका है तो आप उसे कैसे recover कर सकते हैं। एंड अगर आप अपने अकाउंट का पासवर्ड फॉरगेट कर रहे हैं तो उसका ओटीपी भी आपके मोबाइल नंबर पर नहीं आ रहा है, तो इसके लिए आप क्या जेन्युइन प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं, तो ये हम यहाँ पर प्रैक्टिकली देखने वाले हैं। तो हमने अपने यूट्यूब चैनल पर सिक्योर भारत के नाम से एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है, जिसमें आपको काफी सारी वीडियोस मिलती रहेंगी, जैसे कि आपका अकाउंट हैक हो चुका है तो वो कैसे आप recover कर सकते हैं, या फिर अलग-अलग तरीके के लेटेस्ट जो फ्रॉड चल रहे हैं उनसे आप कैसे बच सकते हैं, एंड आपको नेक्स्ट प्रोसेस क्या फॉलो करना है वो भी हम वीडियो के थ्रू आपको गाइड कर देंगे। अगर आप cyber security and ethical hacking से रिलेटेड कोई भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे अपने क्रोम ब्राउजर पर एंड यहाँ पर हम लिखेंगे Facebook login and enter press करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पहला लिंक आ रहा है, हम इस पर सिंपली क्लिक करेंगे एंड हम यहाँ पर अपना एक नंबर दे देते हैं। तो हमने अपना यहाँ पर वो नंबर दे दिया जो कि हमारी आईडी में ऐड है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से सिंपली इसको फॉरगेट पासवर्ड करेंगे एंड हमसे फिर से यहाँ पर ईमेल या फिर फोन नंबर मांग रहा है तो हम यहाँ पर भी अपना फोन नंबर दे देंगे एंड सर्च करेंगे यहाँ से। तो इस नंबर से आपके जो भी अकाउंट होंगे वो आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो आपका जो भी अकाउंट है दिस इज माई अकाउंट, उस पर आप क्लिक कर देंगे यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने वहां पर क्लिक किया तो आपको यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ट्राई अनदर वे पर क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ट्राई अनदर वे पर जैसे ही हमने क्लिक किया तो आपको ये ऑप्शंस मिल जाएंगे, send code via Facebook notification, यानी Facebook के थ्रू आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, या फिर एसएमएस के थ्रू मिल जाएगा, या फिर आप पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन हमारा ना तो ओटीपी आ रहा है, ना हमारा Facebook अकाउंट खुला हुआ है और ना ही हमें पासवर्ड पता है। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा no longer have access to this, तो हम इस पर सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे एंड आप देख सकते हैं कि I have lost access to my login details. तो आपको क्या करना है, यहाँ पर स्टार्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है एंड कंफर्म इट्स यू, इनको बताने के लिए कि ये आप ही हैं और आप ही की आईडी है। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, अपलोड आईडी पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर सिंपली। एंड आप जैसे ही अपलोड आईडी पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं, जैसे कि passport, driving licence, national identity card, marriage certificate. तो आप यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट अपना यहाँ पर दे सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर नेशनल आईडी कार्ड दे देंगे जो कि आजकल सभी के पास होता है। तो इसमें आपको क्या करना है, नेक्स्ट कर देंगे। तो अब क्या करना है आपको, नेशनल आइडेंटिटी कार्ड जैसे कि आपका आधार कार्ड, तो वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि upload a photo of your ID, यानी कि जो आपका आईडी कार्ड है उसकी आपको यहाँ पर फोटो अपलोड करनी है। एंड इसको मिनिमाइज करता हूँ। तो मैं आपको ये गाइड कर देता हूँ कि काफी सारे लोगों ने ये प्रोसेस फॉलो किया होता है लेकिन फिर भी उनका अकाउंट recover नहीं होता है। तो वो अकाउंट आपका recover क्यों नहीं होता है, तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर गाइड करूंगा।
तो आप देख सकते हैं कि ये एक डमी आधार कार्ड है। इसके जरिए मैं आपको समझा देता हूँ, यहाँ पर आपका जो नेम है वो आपका नेम मैच करना चाहिए थोड़ा बहुत, एंड उसके बाद में आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो बिल्कुल मैच खानी चाहिए। अगर वो मैच नहीं करेगी तो आपका अकाउंट रिकवर नहीं होगा। यानी कि जो आपकी फोटो है वो अपडेट होनी चाहिए आपके आधार कार्ड में ताकि वो मैच कर सके। एंड उसके बाद में आपका आ जाता है एड्रेस कि आप मेनली अपनी आईडी को कहाँ से किस जगह से लॉग इन करते थे, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, सिंपली जाएंगे अपने क्रोम ब्राउजर पर एंड अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, डेस्कटॉप पर जाएंगे जहां पर हमारा आधार कार्ड है एंड हम क्या करेंगे यहाँ से ओपन कर देंगे इसे। अब देखिए ये क्या कह रहा है, your photo must be at least इतने से इतना साइज इसका होना चाहिए। आप जो भी अपना आधार कार्ड यहाँ पर अपलोड कर रहे हैं उसका साइज इंक्रीज कर लीजिए ऑनलाइन जा करके। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर अपलोड में जा करके मैं कुछ भी यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो अभी के लिए मैंने केवल बताने के लिए, आपको समझाने के लिए केवल एक इमेज ले ली है जिसका साइज उतना फिक्स था। तो मैं क्या करूंगा यहाँ से, जैसे यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको ये नहीं अपलोड करना है, आपको अपना आधार कार्ड ही अपलोड करना है उसका साइज इंक्रीज करके। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर सबमिट कर दूंगा। तो आप देख सकते हैं confirm your identity, thank you for submitting your information. और आपको ये क्या कह रहा है कि विद इन फोर्टी एट आवर्स में आपको रिप्लाई मिल जाएगा। जो भी इसका रिप्लाई होगा वो आपकी मेल आईडी पर मिल जाएगा आपको। ये रिक्वेस्ट करते टाइम अगर आपसे कोई भी ईमेल आईडी मांगता है कि कोई न्यू ईमेल आईडी दो जिस पर वो आपको रिप्लाई दे, तो आपको ईमेल आईडी भी दे देनी है। तो वो ईमेल आईडी आपसे क्यों लेते हैं, ताकि जो आपकी रिक्वेस्ट है उसका रिप्लाई वो आपकी ईमेल आईडी पर भेज सकें। तो आप 48 आवर्स के अंदर अपना रिप्लाई वहां पर चेक कर सकते हैं कि उन्होंने क्या रिस्पॉन्स दिया है आपको। अगर आपकी डिटेल बिल्कुल मैच करती है और सेम होती है तो आपका अकाउंट 100% रिकवर हो जाएगा यहाँ पर। तो ये प्रोसेस हमने देख लिया कि हमने अपना अकाउंट डिलीट कर दिया कुछ टाइम पहले, तो हम उसे रिकवर करना चाहते हैं, या फिर हमारे नंबर पर ओटीपी नहीं आ रहा है तो उसके लिए ये रिक्वेस्ट हम सबमिट कर सकते हैं। लेकिन अगर कुछ स्कैमर्स या फिर फ्रॉड ने या फिर किसी ब्लैक हैकर ने हमारी आईडी हैक कर ली है तो उसके लिए हम क्या टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि दो वीडियो क्रिएट करेंगे, क्योंकि उसके दो मेथड मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे कैसे आप अपना अकाउंट रिकवर कर सकते हैं। अब वो आपका Facebook का अकाउंट हो सकता है या फिर Instagram या फिर जीमेल आईडी का, तो आप किसी का भी अकाउंट रिकवर कर सकते हैं। ethical hacking सीखने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.